Hello everyone, welcome again in learn with dhritiman. बच्चों आज हम करने जा रहे हैं Class-8 का चैप्टर नंबर 3 और चैप्टर का नाम है जल संसाधन। तो चलिए हमेशा की तरह बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, अपवाह तंत्र किसे कहा जाता है? अपवाह तंत्र किसे कहा जाता है? तो मुख्य नदी व सहायक नदियां द्वारा जल प्रवाह की जो विशेष व्यवस्था है उसको क्या कहा जाता है? अपवाह तंत्र या प्रवाह प्रणाली कहा जाता है। मुख्य नदी या सहायक नदियों द्वारा जल प्रवाह की जो विशेष व्यवस्था है, जल जहां जहां से बहकर आता है वो क्या कहलाता है? उस नदी का अपवाह तंत्र या प्रवाह प्रणाली कहलाता है। और जैसा कि आप जानते हैं, जैसे जो छोटी नदियां होती हैं वो अपनी बड़ी नदियों में अपना जल उड़ेल देती हैं, ठीक है, तो वो क्या कहलाती हैं? उस मुख्य नदी की सहायक नदियां कहलाती हैं वो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जल विभाजक रेखा किसे कहा जाता है? जल विभाजक रेखा किसे कहा जाता है? जल विभाजक रेखा किसे कहा जाता है? तो देखिए, दो अपवाह क्षेत्रों के मध्य की उच्च भूमि जो वर्षा को, जल को विभिन्न दिशाओं में प्रवाहित करती है। दो अपवाह क्षेत्रों के मध्य की उच्च भूमि जो वर्षा को जल के विभिन्न दिशाओं में प्रवाहित करती है। जैसे कि राजस्थान में जब उच्च भूमि की बात करी जाए तो उच्च भूमि सर्वाधिक जो होती है अरावली पर्वतमाला की वजह से डेवलप होती है। अरावली पर्वतमाला क्या करती है? पश्चिमी राजस्थान और दक्षिणी वो पूर्वी राजस्थान को विभक्त करती है। तो पश्चिमी का मानसून, पश्चिमी वर्षा की स्थिति और पूर्वी राजस्थान की वर्षा की स्थिति में दोनों में रात दिन का अंतर है, ये आप जानते हैं। एक तरफ मरुस्थल है और एक तरफ मैदानी भाग है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। राजस्थान के अपवाह तंत्र को कितने भागों में विभक्त किया गया है? राजस्थान के अपवाह तंत्र को कितने भागों में विभक्त किया गया है? तो देखिए, राजस्थान के जो भाग हैं वो तीन भागों में विभक्त किए गए हैं। बंगाल की खाड़ी, दूसरा कौन सा है? अरब सागर, और तीसरा आंतरिक अपवाह तंत्र। तो देखिए, बंगाल की खाड़ी का मतलब क्या है? ब-, अरावली पर्वत से पूर्वी भाग में बहकर जल बंगाल की खाड़ी में जाता है। क्या होता है? अरावली पर्वत से पूर्वी भाग में, अरावली पर्वतमाला कहाँ है? राजस्थान के मध्य क्षेत्र में पूर्वी और पश्चिमी राजस्थान को विभक्त करती है। तो जो पूर्वी राजस्थान में जो मैक्सिमम जो पानी है वो बहकर कहाँ जा रहा है? बंगाल की खाड़ी की तरफ जाता है। तो अरावली पर्वत से पूर्वी भाग में बहकर जल बंगाल की खाड़ी में जाता है। और जैसे कि चंबल है, चंबल नदी है, काली सिंध नदी है, पार्वती है, बनास है, बेड़च है और जो सहायक नदियां हैं इनका पानी कहाँ जाता है? बंगाल की खाड़ी में जाता है। तो ये कैसा है? ये बंगाल की खाड़ी में राजस्थान का अपवाह तंत्र का एक हिस्सा है बंगाल की खाड़ी का। इसी तरीके से दूसरा है अरब सागर वाला अपवाह तंत्र। इसमें क्या है? माही नदी, लूनी नदी, साबरमती, पश्चिमी बनास और सहायक नदियां जो हैं, ऐसी और भी बहुत सारी नदियां हैं जिनका जो अपवाह तंत्र है, उनका जो सारा पानी है वो कहाँ जाता है? वो अरब सागर की तरफ जाता है। तो वो क्या कहलाता है? अरब सागर का अपवाह तंत्र कहलाता है। और राजस्थान का जो तीसरा अपवाह तंत्र है वो है आंतरिक अपवाह तंत्र। इन नदियों में क्या होता है? पानी आता है लेकिन भूमिगत हो जाता है। क्या हो जाता है? भूमिगत हो जाता है। जैसे घग्गर नदी है, बाणगंगा नदी है, कांतली नदी है, साबी, रूपारेल और मेढा, ये वो नदियां हैं जिनका जो अपवाह है वो भूमिगत हो जाता है। जो नदियां समुद्र में पहुंचने से पहले ही स्थल भाग में विलुप्त हो जाएं या किसी झील में मिल जाएं, क्या कहलाता है? आंतरिक या भूमिगत अपवाह तंत्र कहलाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चंबल नदी का उद्गम किस स्थान से है? चंबल नदी का उद्गम किस स्थान से है? तो चंबल नदी का उद्गम किस स्थान से है? मध्य प्रदेश में विंध्याचल पर्वत के जनापाव से। देखिए, ये जब नदियों की बात आती है तो कुछ चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है? नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है और नदी का एंडिंग कहाँ पर है, वो गिरती कहाँ पर है, है ना। तो चंबल नदी का उद्गम यहाँ पे इतनी ही इंपॉर्टेंस रखता है। चंबल नदी का उद्गम कहाँ से है? मध्य प्रदेश में विंध्याचल पर्वतों से है, जहां जनापाव क्षेत्र से है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चंबल राजस्थान के किस क्षेत्र में प्रवेश करती है? चंबल राजस्थान के किस क्षेत्र में प्रवेश करती है? तो देखिए, चंबल जो नदी है भैंसरोडगढ़ से राजस्थान में प्रवेश करती है। कहाँ से? चंबल राजस्थान के भैंसरोडगढ़ से एंटर होती है और ये कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर में बहते हुए उत्तर प्रदेश में वापस से यमुना में चली जाती है, है ना। ये किसकी सहायक नदी है? ये चंबल जो है वो यमुना की सहायक नदी है, इसलिए पानी कहाँ गिरेगा? यमुना नदी में। चलिए नेक्स्ट देखिए, चंबल किस नदी की सहायक नदी है? इसमें हम अभी बात की थी, चंबल किस नदी की सहायक नदी है? यमुना नदी की सहायक नदी है चंबल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंबल नदी की सहायक नदियां कौन कौन सी हैं? चंबल नदी की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो चंबल नदी की जो सहायक नदियां हैं वो बनास, बेड़च, कोठारी, काली सिंध, पार्वती आदि। यानी बनास, बेड़च, कोठारी, काली सिंध और पार्वती आदि जो नदियां हैं वो चंबल की सहायक नदियां हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राजस्थान की औद्योगिक नगरी किसे कहा जाता है? राजस्थान की औद्योगिक नगरी किसे कहा जाता है? तो राजस्थान की औद्योगिक नगरी किसे कहा जाता है? कोटा को कहा जाता है। और कोटा, कोटा जो चंबल के किनारे स्थित है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। बनास नदी का उद्गम स्थल कौन सा स्थान है? बनास नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? कहाँ है ये बनास नदी का उद्गम? तो देखिए राजसमंद जिले में खमनौर की पहाड़ियां हैं। राजसमंद जिले में खमनौर की पहाड़ियों से बनास नदी का उद्गम होता है। बनास नदी का जो उद्गम है राजसमंद जिले में खमनौर की पहाड़ियों से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र राजस्थान में सर्वाधिक है? किस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र राजस्थान में सर्वाधिक है? तो किस नदी का है? बनास नदी का। बनास नदी देखिए राजसमंद, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, टोंक जिलों में बहकर सवाई माधोपुर में रामेश्वर के निकट चंबल नदी में मिल जाती है। कहाँ से? बनास नदी जो है किसकी सहायक नदी है? चंबल नदी की सहायक नदी है। और ये राजसमंद होते हुए राजसमंद, चित्तौड़गढ़, राजसमंद से तो ये प्रारंभ भी हो रही है, राजसमंद जिले के खमनौर की पहाड़ियों से प्रारंभ होती है, फिर वहां से चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, टोंक जिलों में बहते हुए सवाई माधोपुर में रामेश्वर के निकट चंबल नदी में गिर जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। राजस्थान में बहने वाले सबसे लंबी नदी कौन सी है? राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो कौन सी नदी है सबसे बड़ी? बनास नदी, 480 किलोमीटर। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन कई प्रकार से आता है। तो जब बनास नदी के बारे में जब हम बात करते हैं तो बनास नदी केवल राजस्थान में बहने वाली नदी है। ठीक है, तो जो बनास नदी है वो 480 किलोमीटर राजस्थान में बहती है। ठीक है, तो ये यहाँ की याद रखिए, राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी के बारे में पूछा जाए तो बनास नदी है। और राजस्थान में बहने वाली जो बाहर से भी आती है वो अगर सबसे लंबी नदी पूछी जाए तो चंबल नदी आती है। ठीक है, केवल राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी बनास नदी है और राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी चंबल नदी है। दोनों में आपको अंतर समझना होगा। बनास नदी केवल राजस्थान में बहती है। बनास नदी कितनी लंबी है? करीबन 480 किलोमीटर ये लंबाई में बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का त्रिवेणी किसे कहा जाता है? राजस्थान का त्रिवेणी किसे कहा जाता है? तो राजस्थान का त्रिवेणी किसे कहा जाता है? बनास, बेड़च और मेनाल नदियां हैं, उनका जो संगम स्थल है कहाँ पे है ये? बिगौद भीलवाड़ा में। बनास, बेड़च और मेनाल नदियां हैं, इनका जो संगम स्थल है उसको राजस्थान का त्रिवेणी कहा जाता है और ये बिगौद भीलवाड़ा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टोंक व सवाई माधोपुर किस नदी के किनारे स्थित हैं? टोंक व सवाई माधोपुर किस नदी के किनारे स्थित हैं? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और ये बार बार रिपीट भी होते हैं, याद रखिएगा। बनास नदी के पास टोंक व सवाई माधोपुर स्थित हैं। बनास नदी के पास टोंक व सवाई माधोपुर स्थित हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बनास नदी की सहायक नदियां कौन सी हैं? बनास नदी की सहायक नदियां कौन सी हैं? कौन सी हैं? कोठारी, गंभीरी, खारी, मोरेल आदि। ये क्या हैं? बनास नदी की सहायक नदियां हैं। कोठारी, गंभीरी, खारी और मोरेल जो नदियां हैं वो बनास नदी की सहायक नदियां हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लूनी नदी का उद्गम किस स्थान पर है? लूनी नदी का उद्गम किस स्थान पर है? तो किस स्थान पर है बच्चों? गोविंदगढ़, जो कि अजमेर में है, गोविंदगढ़ के निकट है। और ये जो लूनी नदी थी ये सरस्वती या सागरमती नामक धाराओं के संगम से मिलकर बनी है। क्या है? गोविंदगढ़ के पास अजमेर में सरस्वती और सागरमती नाम की दो धाराएं हैं, उनके संगम से जो नदी निर्माण होता है वो क्या है? लूनी नदी है। ठीक है, तो ये ऐसी नदी है जो दो धाराओं के, दो जल धाराओं के संगम से बनती है, जिन धाराओं का नाम, एक का नाम सरस्वती है और एक का नाम सागरमती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लूनी नदी का जल किस स्थान तक मीठा पाया जाता है? लूनी नदी का जल किस स्थान तक मीठा पाया जाता है? देखिए लूनी नदी का जो पानी है वो पूरा की पूरा मीठा नहीं है, कुछ जगह पे वो खारा भी है। तो केवल कुछ स्थान तक, जो प्रारंभ से लेकर कुछ स्थान तक ही वो मीठा पाया जाता है। तो बालोतरा जो बाड़मेर में है, बालोतरा बाड़मेर में लूनी नदी का यहाँ तक ही जो पानी है वो मीठा पाया जाता है और उसके बाद ये खारा हो जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लूनी की सहायक नदियां कौन सी हैं? लूनी की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो लूनी की सहायक नदियां हैं जोजरी, बांडी, जवाई, मीठड़ी, खारी, सूकड़ी, सागी और गुहिया। कौन कौन सी हैं? जोजरी, बांडी, जवाई, मीठड़ी, खारी, सूकड़ी, सागी और गुहिया, ये लूनी नदी की सहायक नदियां हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
लूनी नदी किस खाड़ी में गिरती है? लूनी नदी किस खाड़ी में गिरती है? लूनी नदी किस खाड़ी में गिरती है? कच्छ की खाड़ी में। कहाँ पर? लूनी नदी कहाँ, किस खाड़ी में गिरती है? कच्छ की खाड़ी में। देखिए, किसी भी नदी का उद्गम स्थल और एंडिंग पॉइंट, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इन चीजों को आप याद रखिएगा। लूनी नदी कच्छ की खाड़ी में गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, माही नदी का उद्गम स्थल कहाँ स्थित है? माही नदी का उद्गम स्थल कहाँ स्थित है? तो माही नदी जो है मध्य प्रदेश में विंध्याचल के अमरोरू नामक स्थान पर उद्गमित होती है। मध्य प्रदेश में विंध्याचल के अमरोरू नामक स्थान से माही नदी का उद्गम होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। माही नदी किस खाड़ी में गिरती है? माही नदी किस खाड़ी में गिरती है? किस खाड़ी में गिरती है? खंबात की खाड़ी में। माही नदी किस खाड़ी में गिरती है? खंबात की खाड़ी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, माही नदी पर निर्मित मुख्य बांध किस नाम से जाना जाता है? माही नदी पर निर्मित मुख्य बांध किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए ये बहुत फेमस है और यह है माही बजाज सागर बांध। माही बजाज सागर बांध जो है वो माही नदी पर निर्मित मुख्य बांध है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। माही नदी की सहायक नदियां कौन सी हैं? माही नदी की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो माही नदी की जो सहायक नदियां हैं सोम व जाखम। सोम व जाखम जो नदियां हैं वो माही नदी की सहायक नदियां हैं। सोम व जाखम माही नदी की सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाणगंगा नदी का उद्गम स्थल कहाँ स्थित है? बाणगंगा नदी का उद्गम स्थल कहाँ स्थित है? तो बाणगंगा कहाँ से उद्गमित होती है? जयपुर जिले में। जयपुर जिले में जो अरावली की बैराट की पहाड़ियां हैं, जयपुर जिले में अरावली की बैराट की जो पहाड़ियां हैं वहां से बाणगंगा नदी का उद्गम होता है। जयपुर जिले में अरावली की बैराट पहाड़ियों से बाणगंगा नदी का उद्गम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अर्जुन की गंगा किसे कहा जाता है? अर्जुन की गंगा किसे कहा जाता है? तो अर्जुन की गंगा किसे कहा जाएगा? बाणगंगा को कहा जाता है। अर्जुन की गंगा बाणगंगा को, बाणगंगा जो नदी है उसको अर्जुन की गंगा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सी नदी भरतपुर के घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान में भूमिगत हो जाती है? कौन सी नदी भरतपुर के घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान में भूमिगत हो जाती है? तो कौन सी नदी है? बाणगंगा नदी ही वो नदी है जो भरतपुर के घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान में भूमिगत हो जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
घग्गर नदी का उद्गम किस स्थान से है? घग्गर नदी का उद्गम किस स्थान से है? तो घग्गर नदी का उद्गम शिवालिक पहाड़ी क्षेत्र से, हिमाचल प्रदेश में जो शिवालिक पहाड़ी क्षेत्र है वहां से घग्गर नदी का उद्गम होता है। कहां से होता है? शिवालिक पहाड़ी क्षेत्र जो हिमालय प्रदेश में है वहां से घग्गर नदी का उद्गम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की आंतरिक प्रवाह वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? राजस्थान की आंतरिक प्रवाह वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो कौन सी है? घग्गर नदी, जो प्राचीन सरस्वती नदी की सहायक नदी भी थी। देखिए, जब प्राचीन सहायक नदी के बारे में, जब हम सरस्वती नदी के बारे में बात कर रहे हैं तो पहली बात तो आपको ये याद होना चाहिए, राजस्थान की जो आंतरिक प्रवाह वाली सबसे लंबी नदी थी वो घग्गर नदी है। ठीक है, दूसरा ये किसकी सहायक नदी थी? सरस्वती नदी की। और सरस्वती जो नदी है वो लगभग तीन हजार वर्ष पूर्व सतलज, यमुना और प्रागैतिहासिक कालीन सरस्वती नदी ये क्या थी, राजस्थान में होकर बहती हुई थी, ऐसा माना जाता है। और गुजरात में भरूच के पास जो अरब सागर है उसमें गिरती थी, लेकिन सरस्वती नदी लुप्त हो चुकी है बिल्कुल। ठीक है, तो ये उसकी सहायक नदी हुआ करती थी, जो कि स्वयं अब ऐसा माना जाता है कि वो खुद अपने आप में जो आंतरिक प्रवाह प्रणाली का हिस्सा हो गई है जो सरस्वती नदी, और ये भी कहा जाता है कि विलुप्त हो गई है। तो घग्गर नदी जो है इसी वजह से आंतरिक प्रवाह वाली सबसे लंबी नदी कही जाती है आज भी, जो कि प्राचीन सरस्वती नदी की सहायक नदी हुआ करती थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, घग्गर नदी राजस्थान के किस जिले से प्रवेश करती है? घग्गर नदी जो है राजस्थान के किस जिले से प्रवेश करती है? तो किस जिले से प्रवेश करती है? हनुमानगढ़ से। हनुमानगढ़ से घग्गर नदी राजस्थान में प्रवेश करती है और श्री गंगानगर में जाके भूमिगत हो जाती है। हनुमानगढ़ से एंटर होती है राजस्थान में और श्री गंगानगर में जाकर भूमिगत हो जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जवाहरलाल नेहरू ने आधुनिक भारत के मंदिर किसे कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने आधुनिक भारत के मंदिर किसे कहा था? किसे कहा था? भारत की जो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं जो हैं, भारत की बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को जवाहरलाल नेहरू ने आधुनिक भारत के मंदिर कहा था। देखिए ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है कंपटीशंस लाइन में, तो आप इसको बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, इसको हमेशा याद रखिएगा, ये बहुत बार रिपीट होता है और कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर ये दोबारा आ जाए तो, है ना, तो इसको जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बैराज किसे कहा जाता है? बैराज किसे कहा जाता है?
तो इसका आंसर है सिंचाई उद्देश्य से प्राकृतिक जल बहाव की दिशा को परिवर्तित करने के लिए जल स्रोत में बनाया गया बांध। यानी कोई नदी आ रही है मानिए, और हमें चाहिए कि हम उससे सिंचाई के लिए पानी निकालें, तो हम क्या उसका जो दिशा मोड़ने के लिए क्या करते हैं, उसके दिशा परिवर्तन के लिए एक बांध बना देते हैं, तो वो क्या कहलाएगा, वो बैराज कहलाएगा। ठीक है, तो सिंचाई उद्देश्य से प्राकृतिक जल बहाव की दिशा को परिवर्तित करने के लिए जो जल स्रोत में बनाया हुआ बांध है वो क्या कहलाता है, बैराज कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फीडर किसे कहा जाता है? फीडर किसे कहा जाता है? तो जो फीडर होता है किसी मुख्य नहर का हिस्सा जहां पानी का उपयोग नहीं किया जाता। याद रखिए, किसी मुख्य नहर का वो हिस्सा जहां पानी का उपयोग नहीं किया जाता वो क्या कहलाता है, वो फीडर कहलाता है। तो बच्चों ये इसका फर्स्ट पार्ट मैं यहाँ पे समाप्त कर रहा हूँ, क्योंकि क्वेश्चन अभी लगभग 60 क्वेश्चन इसमें बने हैं, तो अभी इसमें काफ़ी क्वेश्चंस बाकी हैं और एक वीडियो ज़्यादा लंबा होने से आपको भी दिक्कत आएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी, तब तक के लिए थैंक यू।